आपके यहाँ शौचालय है क्या?
शौचालय नहीं है भैया।
और यहाँ आप शौच के लिए कहाँ जाते हैं?
शौच के लिए यहाँ से काफ़ी दूर जाना पड़ता है, पहाड़ी एरिया है थोड़ा सा, तो वहाँ जाते हैं शौच के लिए, वही तो जगह खुला है थोड़ा।
तो यहाँ करीबन ए, कितने लोगों के पास शौचालय ना होगा?
यहाँ करीबन पचहत्तर परसेंट नहीं है, पच्चीस परसेंट लगभग किसी का अधूरा है, किसी का बना हुआ है, उसमें कुछ पूरे काम नहीं हुए उसमें भी।
जैसे रात में भी आपको शौचालय की ज़रूरत पड़े तो कहाँ जाते हैं आप?
अब वहाँ ही जाते हैं सब जहाँ अब खुला जगह है। अब यहाँ खेती बाड़ी लगा है तो वहाँ तो जाते नहीं शौच के लिए। और शौचालय हमको बहुत आवश्यकता है, क्योंकि रात में भी जाना आना पड़ता है, बच्चे हैं, माँ बाप सियाने बूढ़े हैं, उनको कहाँ लेके जाए, रात के समय है।
यह शौचालय न होने से गांव के लोगों ने क्या प्रयास किया है?
गांव के लोगों ने तो यही प्रयास किया। पहले तो हमारा Ramlal जी यहाँ का वीडियो बनाया और इसी वीडियो को लेकर के गांव में या पंचायत ग्राम पंचायतों में दिखाया और गांव में दिखाया। इसके बाद फिर इस इस बात से लेकर के आगे भी गया और कार्यालयों में इस इसके इस बात इस मुद्दे के उसमें से इसके में बात किया और और आगे इसका काम किया।
उमरिया जिले के ग्राम तखतपुर में दो सौ सत्ताईस परिवारों के यहाँ शौचालय न होने के कारण खुले में शौच करने के लिए मजबूर थे, लेकिन यहाँ पर जब काफ़ी प्रयास किया गया सरपंच सेक्रेटरियों के साथ और जब जाके यहाँ आवेदन वगैरह किए तो अब यहाँ ग्राम तखतपुर में शौचालय का निर्माण शुरू हो गया है। ये जो शौचालय बनने से आपको क्या लाभ हुआ?
हम जो जाते थे दो किलोमीटर दूर, तो अब जाना नहीं पड़ता, यहीं शौचालय में अपन निस्तार करते हैं। यही फ़ायदा हुआ शौचालय बनने से।
मेरा ही नहीं, मेरा समुदाय का भी मानना है कि मिलजुल कर प्रयास करने से बड़ी से बड़ी समस्या का भी निराकरण किया जा सकता है। मैं Ramlal बैगा, ग्राम तखतपुर, ब्लाक करकेली, जिला उमरिया, Madhya Pradesh से IndiaUnheard के लिए।